अगर आप दिन भर बिजी रहते हैं और आपके पास ट्रेडिंग का टाइम ही नहीं है, तो आज आपके लिए एक ऐसी स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं कि आप अपना सारा काम निपटा कर आराम से शाम को ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। फ्रेंड्स, आज की स्ट्रैटेजी crude oil पर है और आप इसे चाहे crude oil पर करिए या crude oil मिनी पे, अब crude oil मिनी भी आ चुका है तो आपके पास कम कैपिटल है तो भी आप ट्रेड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की स्ट्रैटेजी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, अंत तक जरूर देखना। नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MCX खिलाड़ी। फ्रेंड्स, जब से हमने चैनल स्टार्ट किए आप लोगों का बहुत प्यार और सपोर्ट मिल रहा है और आप लोगों की डिमांड भी आती है कि किस तरह की वीडियोस या स्ट्रैटेजीज आप लोगों के लिए लेकर आए। तो आप लोगों की एक डिमांड बहुत ज़्यादा थी कि हम लोग दिन भर काम करते हैं, हमारे पास ट्रेडिंग करने का टाइम नहीं है और आजकल बिना ट्रेडिंग किए या बिना इन्वेस्टमेंट किए आदमी ऊपर उठ नहीं पाएगा। फ्रेंड्स, एक सेकंड इनकम आपको चाहिए ही चाहिए, तो इसके लिए इवनिंग की एक स्ट्रैटेजी लेकर आए हैं जो कि हमको crude oil पर करना है। आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी भले ही हो जाए लेकिन अंत तक देखना, क्योंकि इस स्ट्रैटेजी में किस तरह से स्टॉप लॉस ट्रेलिंग करते हैं वो वीडियो के लास्ट में हम बताएंगे। और स्टॉप लॉस ट्रेलिंग एक प्रकार की कला है जो कि हर एक ट्रेडर को आनी चाहिए, लेकिन इस स्ट्रैटेजी के लिए एक खास प्रकार की स्टॉप लॉस ट्रेलिंग टेक्निक है, वो हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले हम इस स्ट्रैटेजी के बारे में बात करते हैं। फ्रेंड्स, हम जो भी स्ट्रैटेजी ला रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है एटलीस्ट उसको सात दिन तक लाइव मार्केट में पेपर ट्रेड करिए। अगर आपको वो सही जचती है तब जाकर आप रियल ट्रेड करिए, क्योंकि बिना चेक किए सीधा कूद पड़ना ये अच्छी बात नहीं है, इससे आपको नुकसान हो सकता है। और एक रिक्वेस्ट और भी रहेगी कि हमारा चैनल नया है तो हमारी वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए, तो इससे हमको उत्साह मिलता है इस तरह की और भी वीडियो बनाने के लिए। फ्रेंड्स, जो आज की स्ट्रैटेजी है, सबसे पहले हम उसको बोर्ड पर समझेंगे, फिर ऑन स्क्रीन देखेंगे कि ये किस तरह से वर्क करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्ट्रैटेजी। फ्रेंड्स, आप चाहे crude oil पर ट्रेडिंग कर रहे हो, crude oil मिनी पर, दोनों में मेथड एक ही रहने वाला है। आप अपने लेटेस्ट एक्सपायरी का चार्ट ओपन कर लीजिएगा और आपको क्या करना है, जो छः बजे की कैंडल है जो कि सात बजे जाके ख़त्म होती है तो पूरी कैंडल हमको दिखाई देती है, लेकिन चार्ट पर वो आपको 18 आवर्स पर दिखाई देगी। तो जो 6 बजे स्टार्ट होके 7 बजे को ख़त्म होती है, वन आवर का टाइम फ्रेम जब आप लगाएंगे तो वो कैंडल आपको दिखाई देगी। फ्रेंड्स सिंपल है, उसका हाई और लो मार्क करना है। हाई और लो मार्क करके जब भी इसका हाई ब्रेक होगा आपको इमीडिएट बाय करना है। पाँच पॉइंट का बफर रख के, पाँच पॉइंट का आपको बफर रखना है, नीचे भी पाँच पॉइंट का आपको बफर रखना है। जब पाँच पॉइंट हो जाएगा तब जाकर आप सेल करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे बस इतना सा है, एक घंटे का टाइम फ्रेम लगा के उसका हाई लो मार्क करके हाई ब्रेक हुआ तो बाय करेंगे, लो ब्रेक हुआ तो सेल करेंगे, ऐसा नहीं है। अब अलग-अलग कंडीशन होगी इसमें ट्रेडिंग करने की। फ्रेंड्स जब ऐसा ब्रेकआउट मिलेगा तो डेफिनेटली आपको 20 से 30 पॉइंट तो आराम से मिल जाएगा, लेकिन अगर बड़ा मुनाफा कमाना है तो कुछ कंडीशन मैच होनी चाहिए। अब क्या, जो इसके पिछले दिन का मार्केट चल रहा होगा उसका हाई और लो वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा हमको कितना प्रॉफिट होने वाला है। तो ये वाली बात तो अपन समझ गए कि एक घंटे का टाइम फ्रेम है, अगर ऊपर ब्रेक हुआ तो बाय करेंगे, नीचे ब्रेक हुआ तो सेल करेंगे, पाँच पाँच पॉइंट का हम बफर लगा के। लेकिन पिछले दिन का हाई लो के साथ में हम किस तरह से पहले ही पता कर लेंगे कि हमको बड़ा प्रॉफिट होने वाला है या हम आज छोटा प्रॉफिट बुक कर ले। छोटा प्रॉफिट तो आप उस दिन बुक कर लीजिएगा जिस दिन उसके हाई, पिछले दिन के हाई और लो के अंदर ही मार्केट चल रहा है, उस दिन आप बहुत बड़े प्रॉफिट के पीछे मत जाइएगा। लेकिन अगर हाई और लो ब्रेक होता है तो किस तरह से बड़ा प्रॉफिट करना है अब वो देखते हैं। फ्रेंड्स मान लो कि प्रीवियस डे का ये चार्ट है और आप उस पर हाई और लो मार्क कर लिए हैं। अब दूसरे दिन जब आपको छः बजे की, छः बजे से सात बजे की कैंडल मिलेगी और वो ब्रेक हो गई और ब्रेक होकर उसने इसका हाई भी ब्रेक कर दिया, तो उस दिन आपको बड़ा मुनाफा होने वाला है। ये बात आप गांठ बांध लीजिए। जिस दिन आपको ब्रेकआउट में इसका हाई ब्रेक होता दिखता है तो आपको बड़ा प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर ये पहली ही कैंडल, मान लो दिन की पहली ही कैंडल ब्रेक कर गई है, तब आप ज़्यादा उम्मीद मत रखिएगा। लेकिन ये अंदर आती हुई इस तरह से ब्रेक कर जाएगी और उसके बाद अगर आपको ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है तो आपको बाय तो कर रहे हैं, लेकिन उस दिन आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट होगा। एटलीस्ट 100, 200, 300 पॉइंट का भी प्रॉफिट हो सकता है, 500, 700 पॉइंट का भी।
और सेकंड कंडीशन, अगर नीचे ब्रेक करता है और नीचे ब्रेक करके उसने लो को भी ब्रेक कर दिया है तो उस दिन भी आपको एक बड़ी रैली मिल जाएगी और आपको बड़ा मुनाफा होगा। अभी ये सारी कंडीशन आपको थोड़ा बहुत कंफ्यूज कर रही होगी, लेकिन डरने की बात नहीं है। एक एक कंडीशन को हम ऑन स्क्रीन जब बताएंगे तब आपको एकदम से क्लियर हो जाएगा। ये स्ट्रैटेजी फ्रेंड्स बहुत प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी है, सिंपल भी है। दो चार कंडीशन को मैच करना है और आपको घर बैठे शाम को आराम से पैसे कमाने हैं। फ्रेंड्स अभी तो हमने बोर्ड पर देखा है, ऑन स्क्रीन भी चलकर देख लेते हैं और जब ऑन स्क्रीन देख लेंगे उसके बाद इस स्ट्रैटेजी में किस तरह से स्टॉप लॉस ट्रेल कर कर हम मैक्सिमम प्रॉफिट उठाएंगे उसकी भी हम बात कर लेंगे, उसके बारे में भी बता देंगे। लेकिन उसके पहले कुछ खास बात बता दें कि अगर आप हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो इंडिया का बेस्ट तीन प्लेटफॉर्म ऐसा है जिसमें आप कमोडिटी करेंसी की ट्रेडिंग कर सकते हैं, इक्विटी की भी कर सकते हैं, वो है जीरोधा, अपस्टॉक और Angel one. हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस लिंक से अगर आपने डीमेट अकाउंट ओपन किया और मात्र एक ट्रेड किया तो आप हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाएंगे। और अगर आप हमारे साथ में सोशल मीडिया पे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप हमारे साथ में सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए हमने बोर्ड पर देखा है, अब ऑन स्क्रीन देख लेते हैं और ऑन स्क्रीन देखने के बाद भी आप जाइएगा नहीं, स्टॉप लॉस ट्रेलिंग इस स्ट्रैटेजी में किस तरह से करेंगे वो आपको बताएंगे।
फ्रेंड्स ये हमने मई मंथ का फ्यूचर का चार्ट लिया है crude oil का और वन आवर का टाइम फ्रेम लगाया है। अब हमको देखना है कि 18 आवर्स पर, मतलब शाम के 6 बजे कैंडल बनती है, वो 7 बजे ख़त्म होती है, उसका हाई लो मार्क करेंगे। और ये देखिए लो ब्रेक हुआ, हमने सेल किया और इसने पिछले दिन का लो भी ब्रेक कर दिया। तो हमने बताया था अगर पिछले दिन का लो भी ब्रेक होता है तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है। ये देखिए 200-300 पॉइंट का प्रॉफिट है, तो ये काफ़ी अच्छा प्रॉफिट माना जाता है crude oil के लिए। तो हमको ये भी नोटिस करना है कि आप पिछले दिन का हाई या लो टूटा है। ये देखिए यहाँ पर हमने मार्क किया और पिछले दिन के रेंज में ही मार्केट है, तो हमने छोटा प्रॉफिट बुक कर लिया। हम बता ही रहे हैं कि 20 से 30 पॉइंट आप बुक कर लो जिस दिन वो पिछले दिन के हाई और लो के रेंज में है। और यहाँ देखिए, यहाँ इसने ब्रेक किया जब ऊपर की ओर, तो पिछले दिन का हाई ब्रेक हुआ है, तो यहाँ पे फिर से बड़ा प्रॉफिट। तो हमको पहले ही पता चल जाता है कि पिछले दिन का हाई लो ब्रेक हुआ है तो आज हमको बड़ा प्रॉफिट बुक करना है।
ये हमने हाई लो मार्क किया, ये पिछले दिन के रेंज में ही घूम रहा है तो हमको छोटा प्रॉफिट मिला। इसी तरह से आप दिन, आप शाम को कर सकते हैं आराम से घर पर आकर। इस स्ट्रेटजी को बहुत ही सिंपल है, पिछले दिन के रेंज में है तो हमने छोटा प्रॉफिट बुक किया। हाई और लो के रेंज में है अगर पिछले दिन के तो छोटा प्रॉफिट होगा। यहाँ पे देखिए लो ब्रेक हो गया तो बड़ा प्रॉफिट हुआ। सिंपल थ्योरी है, कोई इसमें बहुत बड़ा वो नहीं है। जो हमारा छः बजे का कैंडल सात बजे ख़त्म होता है उसका हाई लो मार्क करना है और ये भी नोटिस करना है कि पिछले दिन का हाई लो का क्या कंडीशन है। अगर उसी के बीच में मार्केट है उस टाइम पर तो आप छोटा प्रॉफिट बुक कर लोगे, और अगर उसका हाई लो ब्रेक हुआ है तो बड़ा प्रॉफिट बुक करोगे। इसी तरह से आप आराम से crude oil पर शाम को अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। देखिए ये रेंज में है, छोटा प्रॉफिट बुक कर लिए। अगर पिछले दिन का हाई या लो ब्रेक हुआ होता तो हमको बड़ा प्रॉफिट मिल जाता। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पिछले दिन का हाई ब्रेक हुआ है और काफ़ी अच्छा वहाँ पे प्रॉफिट भी हमको नज़र आ रहा है। देखिए अच्छा प्रॉफिट हमको यहाँ पे मिल जाता है, और अगर आप कैरी फॉरवर्ड करते हो तो और भी बड़ा प्रॉफिट। तो इस तरह से, लेकिन कैरी फॉरवर्ड करने के लिए हम आपको नहीं बोलेंगे। यहाँ देखिए लो टूटा है, कितना बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे है। इसी तरह से आप देखिए कि पिछले दिन का हाई लो ब्रेक होता है नहीं होता है, इस चीज़ का ध्यान देना है। अगर हो गया है तो बड़े प्रॉफिट के लिए जाइए, और उस दिन अगर पिछले दिन का हाई लो के बीच में मार्केट घूम रहा है तो आप 20 से 30 पॉइंट निकालिए और वहाँ से निकल जाइए।
फ्रेंड्स, जैसे कि हमने बताया 6 से 7 बजे की कैंडल ब्रेक होते ही आप बाय करोगे, आपको स्टॉप लॉस लगाना है 30 पॉइंट का। 30 पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस लगाना है। आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा 60। जैसे ही ब्रेकआउट मिलते ही आपको 60 पॉइंट का अगर प्रॉफिट में आप चले गए हो, अपने स्टॉप लॉस को 30 पॉइंट ऊपर कर दोगे। फिर ये 90 पे चला गया है, फिर 30 पॉइंट आप और ऊपर ट्रेल कर दोगे, और फिर वो और 30 पॉइंट गया तो और 30 पॉइंट ट्रेल कर दोगे। अब ये हम बाइंग साइड के लिए, सेलिंग साइड पर हम ऊपर की ओर लगाते हैं। सेलिंग साइड के लिए बहुत ही डिफरेंट होता है इसका ट्रेलिंग, क्योंकि हम स्टॉप लॉस को ऊपर की साइड लगाते हैं। मान लो हमने 5600 पर इसको सेल कर दिया, सेल कर दिया तो हमारा स्टॉप लॉस कितना होगा, 5630। अब अगर आपका ये 5600 वाला घट कर आ गया है 5540, मीन्स आपको 60 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है। उस समय तुरंत ही आप अपना स्टॉप लॉस को ट्रेल करके कितना कर दोगे, 5590, 30 पॉइंट का डिफरेंस रखना है। फिर जैसे जैसे ये नीचे जाता चले जाएगा आपको भी अपना स्टॉप लॉस को नीचे की ओर ट्रेल करते चले जाना है। तो फ्रेंड्स ये दोनों में कंफ्यूज आपको नहीं होना है। हम स्टॉप लॉस बाइंग की साइड पे नीचे लगाते हैं और सेलिंग के साइड में ऊपर की ओर लगाते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि आप हमारे चैनल पर किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। अगली वीडियो लेकर फिर हाजिर हो जाएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।